Hello Friends, आपका स्वागत है हमारे इस चैनल don't Miss GK में। दोस्तों आप हमारे इस चैनल पर अगर नए आए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि महाराष्ट्र में कुल कितने ज़िले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। महाराष्ट्र के इतिहास पर एक बार नज़र डाल लेते हैं। महाराष्ट्र 1 मई 1960 को भारत राज्य बनाया गया था। इस दिन को हम महाराष्ट्र दिन के भी नाम से जानते हैं, 1 मई। शुरू में महाराष्ट्र में 26 जिले थे और उसके बाद 10 नए जिले बनाए गए। वर्तमान में महाराष्ट्र में 36 जिले हैं। इन जिलों को 6 प्रशासनिक विभागों में विभाजित किया गया है। तो दोस्तों जो 6 प्रशासनिक विभागों में विभाजित किया गया है, तो चलिए देखते हैं कि 36 जिलों को किस तरह विभागों में विभाजित किया गया है। पहला क्रम संख्या 1 है अमरावती विभाग। अमरावती विभाग में जो मुख्यालय है वो है अमरावती और इसमें जो जिला आता है वो है अकोला जिला, अमरावती जिला, बुलढाणा जिला, वाशिम जिला और यवतमाल जिला। ये 5 जिला जो है वो आते हैं अमरावती विभाग में। क्रम संख्या नंबर 2 है औरंगाबाद विभाग। औरंगाबाद विभाग में जो मुख्यालय है वो है औरंगाबाद और औरंगाबाद में जो जिले आते हैं वो है औरंगाबाद जिला, बीड जिला, हिंगोली जिला, जालना जिला, लातूर, नांदेड़, उस्मानाबाद, परभणी। ये औरंगाबाद, बीड, हिंगोली, जालना, लातूर, नांदेड़, उस्मानाबाद, परभणी ये जिला जो है वो आते हैं औरंगा विभाग, औरंगाबाद विभाग के अंदर। क्रम संख्या नंबर 3 पर है कोकण विभाग। कोकण विभाग में जो मुख्यालय वो है मुंबई और इसके अंदर जो जिला आते हैं वो है मुंबई जिला, मुंबई सबर्बन जिला, रायगढ़, रत्नागिरी जिला, सिंधुदुर्ग जिला, ठाणे जिला और पालघर जिला। ये जिला जितने हैं वो आते हैं कोकण विभाग के अंदर। क्रम संख्या नंबर 4 पर है पुणे विभाग। पुणे विभाग का मुख्यालय है पुणे और इसमें है कोल्हापुर जिला, पुणे जिला, सांगली जिला, सतारा जिला और सोलापुर। ये पांच जिला जो हैं वो आते हैं पुणे विभाग के अंदर। क्रम संख्या नंबर पाँच पर है नागपुर विभाग। नागपुर विभाग का मुख्यालय है नागपुर और इसमें जो जिला है वो है भंडारा जिला, चंद्रपुर जिला, गढ़चिरौली जिला, गोंदिया जिला, नागपुर जिला और वर्धा जिला। ये छह जिला जो आते हैं वो है नागपुर जिला के अंदर। क्रम संख्या नंबर छः है नासिक विभाग। नासिक विभाग के अंदर जो मुख्यालय वो है नासिक और इसमें जो जिला है वो है अहमदनगर जिला, धुले जिला, जलगांव जिला, नंदुरबार जिला और नासिक जिला। ये पांच जिला वो आते हैं नासिक विभाग के अंदर। अब एक बार हम क्रम वाइज जो 36 जिले हैं उनके नाम देख लेते हैं। क्रम संख्या एक है अकोला जिला, अमरावती जिला, बुलढाणा जिला, वाशिम जिला, यवतमाल जिला, औरंगाबाद जिला, बीड जिला, हिंगोली जिला, जालना जिला, लातूर जिला। और उसके बाद है नांदेड़ जिला, उस्मानाबाद जिला, परभणी जिला, मुंबई जिला, मुंबई सबर्बन जिला, रायगढ़ जिला, रत्नागिरी जिला, सिंधुदुर्ग जिला, ठाणे जिला और पालघर जिला। इसके बाद है कोल्हापुर जिला, पुणे जिला, सांगली जिला, सतारा जिला, सोलापुर जिला, भंडारा जिला, चंद्रपुर जिला, गढ़चिरौली जिला, गोंदिया जिला और नागपुर जिला। इकतीसवां क्रम संख्या नंबर इकतीस है वर्धा जिला, अहमदनगर जिला, धुले जिला, जलगांव जिला, नंदुरबार जिला और नासिक जिला। दोस्तों ये हैं 36 जिले महाराष्ट्र के। दोस्तों ये 36 जिला महाराष्ट्र के आपने देखा और ये 36 जिले जो हैं वो छह विभागों में बांटे गए हैं। तो दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, आप इसे लाइक और कमेंट करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Don't miss GK. तो दोस्तों फिर मिलते हैं कुछ नया लेके अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।